जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है। जैसे कोई बहुत तेजी से दौर नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता। कोई आसाध्धे रोग से पीड़ित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता। ऐसे अनेको उधारन और भी हैं। कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं। जिसे सब कुछ प्राप्त हो। और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं। इस कारणवश प्रिदे में दुख और असंतोश रहता है सदा। निर्बलता मनुष्य को जन से अथ्वा संजोग से प्राप्त होती। किन्तु उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मर्यादा बना लेता है। किन्तु कुछ फेक्ति ऐसे भी होते हैं। जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराजित कर देते। क्या भेद हैं उनमें और अन्ने लोगों में। कि या आपने कभी विचार किया है। सरल साउत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराजित नहीं होता। जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदय में वो निर्बलता को पार कर जाता है। और पात निर्बलता अवश्य इश्वर देता है। किन्तु मर्यादा मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है। स्वयम विचार कीजे। भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष। रिदे में आज एक्छा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रिदे भविश्य की उजना बनाता है। भविश्य में एक्छापून होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तो जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में। जीवन तो इस शन का नाम है और फाद इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव है। पर हम यह जानते हुए भी इतना सा सत्य समझ नहीं पाते। या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते हैं या फिर आने वाले समय के लिए हम योजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है। एक सत्य यदी हम भिदे में उतार लें कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं। हम तो केवल भैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं। स्वागत कर सकते हैं भविश्य का। तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा? स्वयम दिचार कीजिए. ज्ञान प्राप्ती सदा ही समर्पन से होती है. ये हम सब जानते हैं. किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदा ही ज्ञान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है. कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है. कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है. और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहमकार से भर देता है. नहीं, क्या ऐसा नहीं होता? न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं. और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते हैं. मन की योग्य स्थिति केवल समर्पण से निर्मित होती है समर्पण मनुश्य के अहंकार का नाश करता है फीर्षा, महत्व कांक्षा, आदी भावनाओं को दूर कर प्रद्य को शान्त करता है और मन को एकागर करता है वास्तव में इश्वर की स्रिष्टी में ना ज्ञान की मर्यादा है ना ज्ञानीों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्ञान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्ञानका हो या जीवन के ज्ञानका या गुरुकुल में प्राप्थ होने वाले ज्ञानका उसकी प्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? सते एक मनुष्चे के जीवन में ऐसा क्षण अवश्य आता है जब सारे स्वफ सारी आशाय सारे द्रिश्ट वस्त हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही विखर जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और सुख इसी को धर्म संक्ट को देए जब धर्म का वहन ही तंग कट दो और धर्म का त्याग ही तुख को विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोध सत्य बोलने का अफ्सर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दर्यद्रता के समय सरलता से चूरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्तिशाली राजनेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सब के जीवन में ऐसी घटना बंती ही रहती है अधिक्सर लोग ऐसे किसी कटन को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाता हमें किसी प्रकार के संघर्ष का अनुभव भी नहीं होता। सहजता से सुख्ची और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्ठी गुड की और खिची चली जाती हुआ वास्तव में घर्म संकट्टा कंड इश्वर के निकट जाने का स्कंड होता है जदी हम संघर्षों से भैवीतना तुक्की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहे तो इश्वर का साख्षातकार दूर नहीं करने वाला पत्ता यदी पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उस्ता है अब से जुखने वाली हाद वहीं भूमी पर रह जाती है अर्था घर्म संकट्ट से यदी हम संकट को ही टाल दूर तो दुक्तों मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तू क्या तरित्र नहीं तूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या इश्वर से अंतर नहीं हो जाता तो आम विचार कि दो वेक्ती जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रैत में अवश्चे करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे संबंधों का अधार यहीं सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्ती इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हिर्देख प्रोज से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया सीमाओं के द्वारा हम दूसरे व्यक्ति को निर्णे करने की अनुमति नहीं दे अपना निर्णे उस व्यक्ति पर खोपते हैं अर्थाज किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अफ्विकार किया जाता है तो उसका रिदे दुखते भर जाता है और जब वो सीमाओं को तोड़ता है तो हमारा रिदे क्रोचते भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती और फास जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मा नहीं है क्यों विजार की सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्य आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिदय में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सत्य है नहीं ये तो केवल तत्य है अर्ठात जैसा हुआ ता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी कभी उस तत्य को बोलते वे भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मत्तु दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब भए रहते होए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थात क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वभय विचार कीजिए शेश्चता का क्या अर्थ है शेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्ने इस बात का नहीं कि स्वभय कितना ग्यान प्राप्त किया मुल्ने इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ अन्ने लोगों से कितना अधिक है अर्थात शेश्चता की एक्षा ग्यान प्राप्ती को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कभ होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश, तीडा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु स्ट्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्य है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इक्षा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हेतु कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्क पर किसी अन्य सिस्परधा नहीं होती स्वैम अपने आप सिस्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राप्त हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जपनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुंचती है यह प्रश्ट हम कभी नहीं करते है तक तो यह है कि संकट और उसका निवारन ताथ दन से व्यक्ति के लिए धी और प्रिश्टि के लिए भी नहीं आप अपने भूतकाल का स्वरण कीजे यति हास को देखें आप तुरंथ ही यह जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ति भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ति के चन का कारण है रतेक वेक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमकता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अब तु विश्व के लिए भी क्या ये सत्य नहीं वास्तव में संकट का जन में है एक अफस्तर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अपन अपनी आत्मा को बलवान और ज्यान मंडित बनाने का अपन जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वय में संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य की जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आघात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्टर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठ कर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं वास्तव ने वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नहीं नहीं चुनौतियां नहीं विडंबनाए नहीं अव्रोध मिलते हैं सब्सक्राइब पर उसे अपनी योजनाव को बदलना पड़ता कहीं पुरानी योजना उसे खाई में ना ढखेव दे वो परवत को अपने योग्ये नहीं बना पाता एवल स्वेम को परवत के योग्ये बना सकता है क्या जीवन के साथ गी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग लेता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्चान्ती प्राप्त कर पाता अर्थार जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वयम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुक्ता एक मात्र मार्ग नहीं स्वयम विचार कीजे जीवन का हर ख्षण निर्णे का ख्षण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुक अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविदा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनिश्चय से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्तर निर्णे हम दुविदा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविश्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविश्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वयम विचार कीजिएगा जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुर्गुणों को अपनाता है बस सुदा मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुश्य यह मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाए ढूणने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संगर्ष उसे अधिक शक्ति शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ति बढ़ती तो प्रतेग संगर्ष के साथ उसका उत्साह बढ़ता है अर्थार आतों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिति जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वयम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संतान के सुक की कामना करते उनके भविश्य की चिन्ता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का प्रेश्न करते रहते जिस मार्क पर पिता स्वेम चला है जिस मार्क के कंकर पत्थर को स्वेम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूब को स्वेम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता की निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्ग बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनोतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीड़ी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं किन्तु हीतर की शंता भीतर की शंता तो इश्वर देते तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश्ट क्या जीवन के संघर्ष और चुनौतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रते एक नया प्रश्ट एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नय नय प्रश्टनों संघर्षों और चुनौतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाप करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना अधार जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है वैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा